स्वागत है दोस्तों excellent classes में। यहाँ पर हम अपना live test यहाँ पर शुरू कर चुके हैं, तो आप सभी लोग जल्दी से आ जाइए। यहाँ पर हम अपना लाइव सेशन शुरू कर चुके हैं और जितने लोग यहाँ पर ज्वाइन करते जाएं मुझे एक मैसेज कर दीजिए। यहाँ पर लाइव सेशन हम अपना शुरू कर चुके हैं, जल्दी से आप लोग इस सेशन को ज्वाइन कीजिए। आज का हमारा लाइव सेशन स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पर हम क्वेश्चन नंबर 1 ले लेते हैं, जल्दी से आप लोग आ जाइए। क्वेश्चन नंबर 1 ले लेते हैं, जल्दी से आप लोग इस सेशन को ज्वाइन कर लीजिए। लाइव सेशन होगा आज का हमारा ये और आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। तो जल्दी से आप लोग मुझे लाइव सेशन ज्वाइन करने का एक मैसेज कर दीजिए कि आपने एक लाइव सेशन ज्वाइन कर लिया है, ताकि मुझे पता चल जाए कि आपने लाइव सेशन ज्वाइन कर चुके हैं। जल्दी से आप लोग मुझे एक मैसेज करिए ताकि मुझे ये जानकारी हो जाए कि आपने लाइव सेशन ज्वाइन कर लिया है। One message please for live classes. जल्दी से आप लोग मुझे एक मैसेज भेजिए। लाइव क्लासेस आपकी स्टार्ट हो चुकी हैं, जल्दी से एक लोग मुझे मैसेज कीजिए। जितने लोग यहाँ पर सेशन ज्वाइन कर चुके हैं कृपया करके एक मैसेज मुझे भेज दीजिए ताकि यहाँ पर मुझे पता चल जाए कि आप लोग यहाँ पर लाइव सेशन हमारा ज्वाइन कर चुके हैं। जल्दी से आप लोग आ जाइए और मुझे बताइए कि यहाँ पर लाइव सेशन आपने ज्वाइन कर लिया है। लाइव सेशन आज का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा आप सभी के लिए। लाइव सेशन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है क्योंकि यहाँ पर हमने सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके पिछले एग्जाम्स के लिए आने थे, तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 1 ले लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 आपके लिए ले लेते हैं। जल्दी से आप लोग मुझे एक मैसेज करिए। लाइव सेशन हमारा शुरू हो चुका है। क्वेश्चन नंबर 1 हमने यहाँ पर ले लिया है। जल्दी से आप लोग मुझे बताइए क्वेश्चन नंबर 1 हमने यहाँ पर ले लिया है। जल्दी से आप लोग मुझे बताइए कितने लोगों ने यहाँ पर इस सेशन ज्वाइन कर लिया है और क्वेश्चन नंबर का 1 का राइट आंसर देना मुझे शुरू कीजिए। आपकी सभी लोगों को यहाँ पर मैं बता दूं कि ये परीक्षा के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि मैंने यहाँ पर सारे के सारे क्वेश्चंस आपके पिछले साल के ही रखे हैं। तो आप जल्दी से इसका क्वेश्चन नंबर 1 का राइट आंसर दीजिए। जो लोग मुझे क्वेश्चन नंबर 1 का राइट आंसर यहाँ पर दे रहे हैं, बिल्कुल सही आंसर है पृथ्वी की जो सबसे भीतरी परत होती है, बिल्कुल सही है। आपको मैं डिटेल आंसर बता देता हूँ। क्वेश्चन नंबर 1 का राइट आंसर हमारा आ चुका है। जल्दी से और भी लोग मुझे राइट आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर 1 जल्दी से मुझे राइट आंसर दीजिए क्वेश्चन नंबर 1 का। वेरी गुड, क्वेश्चन नंबर 1 का answer right answer option number B है। पृथ्वी की सबसे भीतरी परत को कहते हैं कोर। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट है। क्वेश्चन नंबर 2 ले लेते हैं। सारे के सारे क्वेश्चन आपके पिछले साल के आए हुए क्वेश्चन हैं, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। और यहाँ पर लाइव सेशन हमारा स्टार्ट हो चुका है। क्वेश्चन नंबर 2 हमने यहाँ पर ले लिया है। द्रवित मैग्मा, यहाँ पर जो हमारा लिक्विफाइड मैग्मा होता है उससे बने सेल को क्या कहते हैं? जो हमें जैसे पता है कि हमारी जो अर्थ है, अर्थ के अंदर यहाँ पर लावा है, तो लावा कैसे फॉर्म में है? लिक्विड के फॉर्म में है। जब ये लिक्विड मैग्मा के फॉर्म में पृथ्वी की सतह पर बाहर आता है तो उससे जो सेल बनती है उसको क्या कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर 2 हमने यहाँ पर ले लिया है। वेरी गुड, यहाँ पर इनको क्या कहा जाता है? आग्नेय शैल। और आपको मैं बता दूं जो काली मिट्टी है, यहाँ पर काली मिट्टी का निर्माण आग्नेय शैलों के कारण हुआ है। यहाँ पर आपको सबसे पहले इंपॉर्टेंट बता देता हूं कि हमारे देश का अगर बात की जाए, यहाँ पर ये है हमारा अगर प्रायद्वीपीय भारत, यहाँ पर अरब सागर है, यहाँ पर है अरब सागर, यहाँ पर है गुजरात। अगर गुजरात की बात की जाए, ये है हमारा प्यारा देश भारत, और यहाँ पर है बंगाल की खाड़ी, बंगाल की खाड़ी यहाँ लोकेटेड है। तो यहाँ पर जो एरिया है मालवा का पठार और जो भी एरिया है यहाँ पर जहाँ मैग्मा के कारण यहाँ पर काली मिट्टी पाई जाती है। वेरी गुड, यहाँ पर right answer option number A है। क्वेश्चन नंबर 3 ले लेते हैं। वर्ल्ड की सबसे गहरी खान कौन सी है? ये आपके पिछले साल एग्जाम्स में रेलवे भर्ती बोर्ड के में, साथ ही साथ ये टीचर भर्ती परीक्षा यूपी टेट और का आया हुआ क्वेश्चन है। मुझे बताइए ये क्वेश्चन, विश्व की सबसे गहरी खान कौन सी है? क्वेश्चन नंबर 3 हमने यहाँ पर ले लिया है। वेरी गुड, यहाँ पर विश्व की सबसे गहरी खान यहाँ पर बेसिकली साउथ अफ्रीका में है। आपको मैं बता दूं यहाँ पर साउथ अफ्रीका गोल्ड के प्रोडक्शन के लिए भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर 3 का राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए है। विश्व के सबसे गहरी खान यहाँ पर साउथ अफ्रीका में है। और हमारा जो प्रायद्वीपीय भारत है, प्रायद्वीपीय भारत भी बेसिकली किसका हिस्सा है? ये भी अफ्रीकन कंटिनेंट का हिस्सा है। अगर हम बात करें हमारे देश का जो प्रायद्वीपीय भारत, प्रायद्वीप किसे कहते हैं? ऐसा हिस्सा जो तीन तरफ से समुद्र से घिरा हुआ है, जो हमारा ये तीन तरफ से समुद्र से घिरा हुआ है, यहाँ पर बेसिकली है गुजरात, ये है हमारा भारत। तो भारत का वह हिस्सा जो तीन ओर से समुद्र से घिरा हुआ है। तीन समुद्र कौन कौन से हैं? पश्चिम में है अरब सागर, पूर्व में है बंगाल की खाड़ी, और यहाँ पर दक्षिण में है हिंद महासागर। तो ये हिस्सा भी हमारा, क्योंकि आपको एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट बता देता हूं, ये थ्योरी है टेथिस की भूसंहति सिद्धांत से, भूसंहति सिद्धांत से ये ली गई है। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या है हमारा क्वेश्चन नंबर 3 का option number A. Question number 3 के बाद यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 4 ले लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 यहाँ पर हम ले लेते हैं। जल्दी से आप लोग आ जाइए, इस क्वेश्चन को राइट आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर 4, इनमें से कौन सी गैस हमें सूर्य की हानिकारक गैसों से हमें बचाती है? कौन सी ऐसी लेयर है जो हमारी पृथ्वी की रक्षा करती है सूर्य से आने वाली अल्ट्रावायलेट रेज से? सपोज that ये हमारा अर्थ है, अर्थ से जो यहाँ पर सूर्य की किरणें आती हैं, तो सूर्य की किरणों में अल्ट्रावायलेट रेस आती हैं और यहाँ पर एक लेयर है जो हमारी रक्षा करती है। तो आपको बताना है कौन सी लेयर है जो हमारी रक्षा करती है इन खतरनाक गैसों से। यहाँ पर बिल्कुल सही है जो लोग मुझे राइट आंसर दे रहे हैं, ओजोन। ओजोन का केमिकल फॉर्मूला भी आपसे पूछा जाता है। ओजोन का केमिकल फॉर्मूला होता है O3। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या है हमारा? ओजोन अर्थात O3। और एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट बता दूं कि यहाँ पर हाल में ही ओजोन संरक्षण डे मनाया गया था और उसकी थीम क्या थी?
उसकी थीम थी ozone is important than oxygen, क्योंकि हमारे पृथ्वी पर ओजोन नहीं रहेगा तो जीवन का होना असंभव है, क्योंकि सूर्य से आने वाली हानिकारक किरणें हमारे जीवन को नष्ट कर देंगी। तो यहाँ पर राइट आंसर है हमारा option number D. Question number 4 के बाद क्वेश्चन नंबर 5 ले लेते हैं। स्थानीय पवनें कौन सी कहलाती हैं? स्थानीय पवनें, लोकल पवनें किन्हें कहते हैं? जल्दी से आप इस क्वेश्चन को रीड कर लीजिए। आपको मैं बता दूं कि वो पवनें जो किसी छोटे क्षेत्र में निश्चित समय के लिए चलती हैं, बेसिकली उनको क्या कहते हैं? स्थानीय हवाएं या स्थानीय पवनें। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या है हमारा? ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट है। वह पवनें जो छोटे से क्षेत्र में, एक छोटे से क्षेत्र में निश्चित समय के लिए चलती हैं, निश्चित समय पर बहती हैं, उनको क्या कहते हैं? यहाँ पर लोकल हवाएं। वेरी गुड, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 5 का right answer option number C है। स्थानीय हवाएं कहा जाता है जो हवाएं किसी छोटे क्षेत्र में निश्चित समय के लिए चलती हैं। वेरी गुड, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 5 का right answer option number C है। वेरी गुड, क्वेश्चन नंबर 5 हमने यहाँ पर ले लिया है। क्वेश्चन नंबर 5 के बाद क्वेश्चन नंबर 6 ले लेते हैं। आपको मैं बता दूं, आपको कंपटीशन पॉइंट ऑफ व्यू से दो चीजों का ध्यान रखना है। पहली चीज है आपकी एक्यूरेसी। आपकी एक्यूरेसी, सफलता के दो मूल मंत्र हैं, एक्यूरेसी और स्पीड। ये दो चीजें जिस दिन आपकी कंप्लीट हो गई आपका सिलेक्शन तय है। आपको मैं सिलेक्शन का बिल्कुल क्लियर कट बात बताता हूं, कोई गोलमोल या कोई झूठ बात नहीं है। जिस दिन आपकी स्पीड और एक्यूरेसी दोनों बढ़ गई आपका कॉम्पिटिटिव एग्जाम निकल जाएगा। और ये दोनों चीजें दोस्त आएंगी कहां से? ये दोनों चीजें आएंगी प्रैक्टिस से। ये दोनों की दोनों चीजें प्रैक्टिस से आएंगी, तो जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करोगे स्पीड और एक्यूरेसी आपकी बढ़ेगी, और इसी चीज से होता है आपका सिलेक्शन। और यहां पर मैंने कई एग्जाम्स में सिलेक्शन लिया है, चाहे वो रेलवे भर्ती बोर्ड हो, चाहे BHEL हो और चाहे यूपी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट हो। मेरा ये अनुभव रहा है कि जब तक आप करेक्ट प्रैक्टिस नहीं करेंगे आपका सिलेक्शन होना बहुत ही मुश्किल है। करेक्ट प्रैक्टिस के लिए मैं आपको विशेष तौर बता दूं, वही क्वेश्चन लेके आता हूं जो आपके एग्जाम में आए हुए हैं। तो आप यहां पर top 50 question in only 30 minutes, 50 question सिर्फ 30 मिनट में करेंगे, करेक्ट प्रैक्टिस होगी। तो यहाँ पर धरती पर सबसे अधिक गुरुत्व बल कहां पाया जाता है? क्वेश्चन नंबर 6 यहां पर हम ले रहे हैं और यहां पर राइट आंसर है हमारा option number A. Right answer क्या है हमारा? ध्रुवों पर। धरती पर सबसे अधिक जो ग्रेविटेशनल फोर्स होता है वो होता है ध्रुवों पर। वेरी गुड, यहां पर राइट आंसर है हमारा option number A. Question number 6 का right answer option number A है। 6 के बाद हम क्वेश्चन नंबर 7 ले लेते हैं। पृथ्वी अपने अक्ष पर कितनी झुकी हुई है, और इसी टिल्टेशन के कारण पृथ्वी बेसिकली, पृथ्वी की अक्ष की बात की जाए तो पृथ्वी कुछ इस तरह झुकी हुई है, और यहां पर इसी अक्ष पर झुके हुए के कारण इसमें होता है मौसमों में परिवर्तन। अगर पृथ्वी का झुकाव ना होता तो पृथ्वी में मौसम नहीं होते। जैसे हमारे देश में कौन कौन से मौसम होते हैं? 4 मौसम होते हैं यहाँ पर, शरद, शरद ऋतु, ग्रीष्म ऋतु, यहाँ पर वर्षा ऋतु और यहाँ पर बसंत ऋतु। चार ऑप्शन, चार होते हैं। वेरी गुड, काफी लोग मुझे राइट आंसर दे रहे हैं। पृथ्वी अपने अक्ष पर कितनी झुकी हुई है? वेरी गुड, 23.5 डिग्री अपने अक्ष से। यहां पर अगर मैं अक्ष ड्रॉ कर दूं, यहां पर जो एक्सिस ड्रॉ कर दूं, तो यहां पर जो एंगल निकल के आएगा, इस एंगल की वैल्यू कितनी होगी? इस एंगल की वैल्यू है 23.5 डिग्री। और ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये भी पूछा जा सकता है कि इसी झुकाव के कारण, पृथ्वी के इसी झुकाव के कारण पृथ्वी पर मौसम में परिवर्तन होता है। तो क्वेश्चन नंबर 7 का राइट आंसर यहां पर ऑप्शन नंबर ए है। वेरी गुड। क्वेश्चन नंबर 7 के बाद यहां पर हम क्वेश्चन नंबर 8 ले लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 7 के बाद क्वेश्चन नंबर 8 ले लेते हैं हम। विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? क्वेश्चन नंबर 8 के बाद क्वेश्चन नंबर 7 के बाद क्वेश्चन नंबर 8 ले लेते हैं। यहां पर सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि पूरे वर्ल्ड में जल के संरक्षण के लिए यूएन की तरफ से, यूएन का पूरा नाम क्या है? United nation. Hindi में क्या कहते हैं यूनाइटेड नेशन को? संयुक्त राष्ट्र। और आपको मैं बता दूं, यह है बेसिकली यूएन का जो हेडक्वार्टर कहां पर है, तो यूएन का हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क में। और एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट, यूएन की स्थापना कब हुई थी? यूएन की स्थापना हुई थी 1945 में। और वर्तमान यूएन चीफ कौन है? वर्तमान चीफ है एंटोनियो गुटेरेस। एंटोनियो गुटेरेस वर्तमान चीफ हैं और यहां पर यह 2017 से इस पद पर हैं। साथ ही साथ अगर आप WHO के बारे में डिटेल्स भी जान लीजिए, आपके एग्जाम में WHO से भी आएगा, क्योंकि कोरोना के टाइम पर WHO के बारे में भी इंपॉर्टेंट फैक्ट पूछे जा सकते हैं। तो WHO के जो चीफ हैं उनका नाम है टेड्रोस आधानम। टेड्रोस आधानम यहाँ के चीफ हैं और यहाँ इस कौन से देश से बिलोंग करते हैं टेड्रोस आधानम? इथोपिया से। ये बिलोंग करते हैं इथोपिया से। राइट आंसर है हमारा क्वेश्चन नंबर 8 का राइट आंसर क्या है हमारा? Option number C. Very good, very good. Question number 8 का राइट आंसर यहां पर ऑप्शन नंबर सी है। क्वेश्चन नंबर 9 ले लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 9 ले लेते हैं। सामान्यतः गर्म महासागरीय धारा उत्पन्न होती है, कहां से उत्पन्न होती है? आपको मैं बता दूं, यहां पर हमारे पृथ्वी के बीचों बीच, ये हमारी पृथ्वी है और पृथ्वी के बीचों बीच की रेखा को क्या कहते हैं? इसको कहा जाता है भूमध्य रेखा, भूमध्य रेखा कहा जाता है। और यह गर्म जल धाराएं भूमध्य रेखा पर सबसे ज्यादा हीट आती है, क्योंकि सूरज की परपेंडिकुलर अर्थात यहां पर मैं बात करूं लंबवत, लंबवत रेखाएं, यहां पर लंबवत किरणें सीधे के सीधे कहां पर आपतित होती हैं? विषुवत रेखा पर। इंग्लिश में क्या कहते हैं इसको? इक्वेटर पर। इक्वेटर पर अर्थात भूमध्य रेखा पर यहां पर मैक्सिमम रेडिएशन आता है। और यहां पर सामान्यतः गर्म जलधाराएं, एक गर्म जलधारा का नाम मैं आपको जैसे बता देता हूं, एल नीनो। एल नीनो गर्म जलधारा है जो कि बेसिकली हमारे देश हमारे देश में मौसम में असामान्य वर्षा के लिए जिम्मेदार है। बेसिकली ये पेरू से स्टार्ट होती है और हमारे देश के यहाँ पर जो लोएस्ट टेम्परेचर पॉइंट होता है वहां तक ट्रेवल करती हैं और इसी के कारण से असामान्य वर्षाएं हमारे देश में देखने को मिलती है। तो राइट आंसर क्या है क्वेश्चन नंबर 9 का? क्वेश्चन नंबर 9 का राइट आंसर है option number B. Question number 9 का राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी है। क्वेश्चन नंबर 10 ले लेते हैं, इसके बाद हम ले लेते हैं क्वेश्चन नंबर 10। कांटेदार झाड़ियां कहां पाई जाती हैं? जल्दी से आप लोग चार ऑप्शन रीड कर लीजिए एक बार, अगर आपको राइट आंसर पता है तो मुझे बताइए। क्वेश्चन नंबर 10 यहां पर हमने ले लिया है, कांटेदार झाड़ियां कहां पाई जाती हैं, किस स्थान पर पाई जाती हैं कांटेदार झाड़ियां? नो डाउट आपको पता होगा, बिल्कुल सही है, गर्म और शुष्क रेगिस्तानी जलवायु में, जहां पर कांटे में कन्वर्ट हो जाती हैं। क्या कांटे बेसिकली पत्तियां हैं, परिवर्तित यहां पर रूपांतरित पत्तियों को ही, रूपांतरित पत्तियां किसमें कन्वर्ट हो जाती हैं? यहां पर रूपांतरित पत्तियां कन्वर्ट हो जाती हैं कांटे में। क्यों हो जाती हैं? क्योंकि वहां पर मॉइस्चर को एवोपरेशन होने से रोकना होता है, क्योंकि पौधे का एवोपरेट होकर अगर उनका जल चला जाएगा तो पौधे का जीवन मुश्किल में पड़ जाएगा। ऐसी कंडीशन में यहां पर राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर 10 का राइट आंसर है यहां पर option number B. Very good, यहां पर क्वेश्चन नंबर 10 का राइट आंसर है हमारा option number B. Question number 10 के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 11। शंकुधारी वन पाए जाने वाला पौधा कहां पाए जाते हैं? शंकुधारी वन में पाने वाला पौधा कौन सा है? उस पौधे का नाम बताइए मुझे, शंकुधारी वन में जो सबसे अधिक पाया जाता है। राइट आंसर आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। क्वेश्चन नंबर 11, क्वेश्चन नंबर 11 हमने यहां पर ले लिया है, शंकुधारी वन में पाए जाने वाला पौधा कौन सा है? Question number 11, very good, Purvi Singh की तरफ से मुझे राइट आंसर मिल चुका है। नो डाउट यहां पर चीड़, चीड़ का पौधा जो होता है, चीड़ का जो पौधा होता है, बेसिकली इनका जो स्ट्रक्चर होता है दोस्तों बेसिकली कोनिकल होता है। शंकुधारी वन इन्हें इसलिए कहते हैं क्योंकि इनका जो स्ट्रक्चर होता है कोनिकल होता है, साथ ही साथ इनकी पत्तियां जो होती हैं वो नुकीली होती हैं, पत्तियां भी नुकीली होती हैं। यहाँ पर ये पहचान है शंकुधारी वनों की। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या है हमारा? क्वेश्चन नंबर 11 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, शंकुधारी वन बेसिकली चीड़ का पौधा उनमें सबसे ज्यादा कॉमन है। क्वेश्चन नंबर 11 का right answer option number C है। जो लोग मुझे ऑप्शन नंबर सी दे रहे हैं बिल्कुल सही है उनका। क्वेश्चन नंबर 11 के बाद क्वेश्चन नंबर 12 ले लेते हैं। स्टेपी घास के मैदान, स्टेपी घास के मैदान कहां पाए जाते हैं? स्टेपी घास स्थल पाए जाते हैं कहां पाए जाते हैं? आपको ये जल्दी से मुझे बताना है, मैं आपको हिंट दे देता हूं। स्टेपी घास के मैदान बेसिकली यहां पर मिडिल एशिया में पाए जाते हैं। बिल्कुल सही है, जो लोग मुझे मिडिल एशिया बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर है उनका। क्वेश्चन नंबर 12 यहां पर मैं आपको बता दूं कि जो एशिया का जो मिडिल पार्ट है तो उसमें ये पाए जाते हैं। कहां पर आपको मैं बताऊं, उज्बेकिस्तान और कजाकिस्तान। कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, ये सब एरिया है जहां पर स्टेपी घास के मैदान बेसिकली पाए जाते हैं। तो यहाँ पर स्टेपी घास के मैदानों की खासियत क्या है? ये बेसिकली सदाबहारी वन में गिने जाते हैं। यहाँ पर राइट आंसर क्या है हमारा? क्वेश्चन नंबर 12 का राइट आंसर है option number C. Question number 12 का राइट आंसर है option number C. Very good, सभी लोगों का राइट आंसर मुझे मिल चुका है। क्वेश्चन नंबर 12 यहां पर आप लोग कंप्लीट कर चुके हैं। क्वेश्चन नंबर 12 का right answer option number C है। क्वेश्चन नंबर 13 ले लेते हैं। आपका ये एनवायरमेंट का सेशन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। मैं स्पीडली इसलिए क्वेश्चन करा रहा हूं, कुछ लोगों को लगता है मैं जल्दी कराता हूं, लेकिन भैया एग्जाम में आपको क्वेश्चन जल्दी करने होते हैं। 50 क्वेश्चन यहां पर 30 मिनट में कराऊंगा, तब जाके आपकी प्रैक्टिस हो पाएगी 1 मिनट से भी कम समय में क्वेश्चन करने की। इसलिए आप लोग जल्दी जल्दी क्वेश्चन रीड करिए। काई और लाइकेन कहां पाए जाते हैं? काई और लाइकेन कहां पाए जाते हैं? जल्दी से आप लोग मुझे बताइए, काई और लाइकेन कहां पाए जाते हैं, कहां की विशेषता है यहां पर, तो आप जल्दी से मुझे बताइए। यहां पर काफी लोग मुझे राइट आंसर देना शुरू कर चुके हैं। Very good. काई और लाइकेन कहां की विशेषता है? टुंड्रा प्रदेश की। टुंड्रा प्रदेश क्या होते हैं? टुंड्रा प्रदेश वह प्रदेश होते हैं जहां बर्फ पूरे ईयर, टोटल ईयर यहां पर बर्फ की लेयर ढकी रहती है। और यहां पर ये लोग कैसे रहते हैं? तो यहां बर्फ का इग्लू बनाया जाता है। बर्फ का जो घर होता है उसे बोलते हैं इग्लू। यहां पर इग्लू में ये लोग रहते हैं। तो ये टुंड्रा प्रदेश, टुंड्रा प्रदेश में यहाँ पर बेसिकली जो आइस होती है दोस्तों, आइस कैसी होती है? इंसुलेटर होती है। आइस इंसुलेटर के फॉर्म में काम करती है और यहाँ पर बर्फ के घर में ही ये लोग रहते हैं, जिसको बोलते हैं इग्लू। तो राइट आंसर क्या है हमारा? क्वेश्चन नंबर 13 का राइट आंसर है option number C. Very good, काफी लोग मुझे राइट आंसर दे रहे हैं, बिल्कुल सही है उनका आंसर। क्वेश्चन नंबर 13 के बाद यहां पर क्वेश्चन नंबर 14 ले लेते हैं। पेरी घास के मैदान कहां पाए जाते हैं? पेरी घास के मैदान कहां पाए जाते हैं? आप लोग क्वेश्चन नंबर 14 यहां पर रीड कर लीजिए एक बार। पेरी घास के मैदान कहां पाए जाते हैं? जल्दी से आप लोग क्वेश्चन एक बार रीड करिए। पेरी घास के मैदान, वेरी गुड, मुझे राइट आंसर मिलना शुरू हो चुका है। आपको मैं बता दूं बेसिकली यहां पर हम बात कर रहे हैं पेरी घास के मैदान की, और राइट आंसर क्या है यहां पर? यूरेशिया के जो समशीतोष्ण भाग है वहां पर पाए जाते हैं। यहां पर मैं आपको बताऊं उत्तरी अमेरिका में पेरी, आपको सब पूरा डिटेल में बता देता हूं। उत्तरी अमेरिका में मिलता है पेरी घास के मैदान। क्या राइट आंसर है हमारा? उत्तरी अमेरिका में पेरी घास के मैदान। और यहां पर पूछा जाता दक्षिणी अमेरिका का, तो दक्षिणी अमेरिका में है पंपास, पंपा, पंपा यहां पर जिन्हें हम पंपास भी बोलते हैं, पंपास घास के मैदान यहां पर दक्षिणी अमेरिका में है। और यहां पर दक्षिणी अफ्रीका में है वेल्ड, वेल्ड घास के मैदान यहां पर दक्षिणी अफ्रीका में है। तो यहां पर तीनों याद रखिएगा, एक क्वेश्चन के साथ साथ हम यहां पर तीन क्वेश्चन कर रहे हैं। वेरी गुड, यहां पर राइट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर ए, पेरी घास के मैदान उत्तरी अमेरिका। दक्षिणी अमेरिका में कौन से हैं? पंपास घास के मैदान। और दक्षिणी अफ्रीका में कौन से हैं? वेल्ड घास के मैदान। तो यहां पर एक क्वेश्चन के साथ साथ हम लोगों ने तीन क्वेश्चन यहां पर कंप्लीट किए हैं। क्वेश्चन नंबर 14 के बाद यहां पर I hope आप लोगों को क्लियर हो गया होगा।
क्वेश्चन नंबर 14 के बाद क्वेश्चन नंबर 15 ले लेते हैं। 14 यहां पर कंप्लीट हो चुका है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 15 ले लेते हैं। मेरिनो प्रजाति है, किसकी प्रजाति है मेरिनो? जल्दी से आप लोग एक बार रीड करके मुझे बताइए मेरिनो किसकी प्रजाति है, जल्दी से आप लोग बता दीजिए। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, आपको मैं बता दूं। बेसिकली यहां पर मेरिनो किसकी प्रजाति है आप पहचान गए होंगे। अब बात हम किसकी कर रहे हैं, भेड़ की। तो यहां पर ये भेड़ की प्रजाति है। बेसिकली ये पहाड़ी इलाकाओं में इस प्रकार की भेड़ पाई जाती है, जिसका मुख्य यूज क्या है, भेड़ सबसे ज्यादा ऊन के उत्पादन के लिए यहां पर जिम्मेदार है। सबसे ज्यादा ऊन का उत्पादन ऑस्ट्रेलिया में होता है। क्वेश्चन नंबर 15 का राइट आंसर यहां पर ऑप्शन नंबर ए है। क्वेश्चन नंबर 15 का राइट आंसर ए है। साथ ही साथ मैंने आपको बताया था बांस का सबसे ज्यादा उत्पादन, बम्बू का सबसे ज्यादा उत्पादन कहां पर होता है, वो होता है चाइना में। यहां पर हमने कल किसके बारे में डिस्कस किया था, वर्ल्ड बम्बू डे के बारे में। वर्ल्ड बम्बू डे के बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया था। तो यहां पर सबसे ज्यादा बांस का उत्पादन कहां होता है, चाइना में। और यहां पर अगर बात की जाए मेरिनो प्रजाति किसके लिए फेमस है, तो ये भेड़ की प्रजाति है और ये ऊन हमें बहुत प्रचुर मात्रा में देती है। तो क्वेश्चन नंबर 15 का राइट आंसर यहां पर ऑप्शन नंबर ए है। क्वेश्चन नंबर 15 के बाद क्वेश्चन नंबर 16 ले लेते हैं। विश्व की स्वर्ण राजधानी कहा जाता है, गोल्डन कैपिटल किसको कहा जाता है? Very good, very good Purvi Singh, आप मुझे बता रहे हैं डिटेल्स में। क्वेश्चन नंबर 16 हमने यहां पर ले लिया है। आप मुझे बताइए विश्व की स्वर्ण राजधानी कहां कैसे कहा जाता है? वेरी गुड, यहां पर काफी लोग मुझे डिटेल्स में बता रहे हैं। यहां पर राजधानी क्या है हमारी? साउथ अफ्रीका की राजधानी जोहान्सबर्ग। जोहान्सबर्ग को गोल्डन कैपिटल कहा जाता है। क्यों? बेसिकली यहां पर गोल्ड के मैन्युफैक्चरिंग के लिए, गोल्ड के प्रोडक्शन के लिए इसको जाना जाता है। वेरी गुड, काफी लोग मुझे राइट आंसर दे रहे हैं। वेरी गुड, विश्व की स्वर्ण राजधानी कहा जाता है साउथ अफ्रीका की राजधानी जोहान्सबर्ग में। और आपको यूएई से रिलेटेड क्वेश्चन बता देता हूं। यूएई में वर्तमान में चल रहा है IPL, point number 1। Point number 2, UAE ने हाल में ही अपना मार्स मिशन लॉन्च किया है और उस मार्स मिशन का नाम है मिशन होप। मिशन मंगल यहां पर लॉन्च किया है और यहां पर यूएई ने यहां पर सबसे पहले यहां पर मंगल में ह्यूमन कॉलोनी बसाने का यहां पर अनाउंसमेंट किया था, उसी के लिए मार्स मिशन होप यहां पर लॉन्च किया गया है। क्वेश्चन नंबर 16 के बाद यहां पर क्वेश्चन नंबर 17 ले लेते हैं। इसका आंसर भैया सबकी तरफ से आना चाहिए, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन मुझे 2 से 3 एग्जाम में मिल चुका है। आरआरबी का यहां पर फेवरेट क्वेश्चन है, बार बार पूछा जाता है, कई बार मुझे क्वेश्चन मिला है। स्कर्वी रोग किसके कमी के कारण होता है? सभी की तरफ से मुझे राइट आंसर मिलना चाहिए। वेरी गुड, काफी लोग मुझे राइट आंसर दे रहे हैं, नो डाउट यहां पर राइट आंसर बिल्कुल सही, काफी लोग मुझे राइट आंसर दे रहे हैं। विटामिन सी की कमी से, विटामिन सी की कमी से होता है स्कर्वी रोग, ये तो बिल्कुल सही है, वेरी गुड। अब आपको मैं बता दूं यहां पर विटामिन सी का प्रचुर मात्रा में स्रोत क्या है, तो खट्टी चीजों से मिलता है, नींबू, आंवला, ये सभी स्रोत हैं विटामिन सी के। और विटामिन सी यहां पर स्कर्वी नामक रोग हो जाता है। स्कर्वी नामक रोग विटामिन सी की कमी से होता है। विटामिन बी की कमी से कौन सा रोग होता है? तो विटामिन बी की कमी से होता है बेरी बेरी का रोग। विटामिन बी की कमी से होता है बेरी बेरी का रोग। विटामिन ए की कमी से कौन सा होता है? विटामिन ए की कमी से होता है रतौंधी। विटामिन ए की कमी से यहां पर रतौंधी होता है। और विटामिन डी की कमी से कौन सा होता है? विटामिन डी की कमी से होता है रिकेट्स। यहां पर रिकेट्स यहां पर राइट आंसर है, रिकेट्स यहां पर राइट आंसर है। तो यहां पर हमारा क्या हो जाएगा? नींबू और आंवला जो प्रचुर स्रोत हैं, राइट आंसर है हमारा यहां पर ऑप्शन नंबर बी यहां पर हमारा सही है। क्वेश्चन नंबर राइट आंसर यहां पर क्या है? Vitamin C. Vitamin C हमारा यहां पर राइट आंसर है। सारे के सारे विटामिन मैंने आपको बता दिया है। वेरी गुड। स्कर्वी रोग होता है विटामिन सी की कमी से। क्वेश्चन नंबर 17 के बाद क्वेश्चन नंबर 18 ले लेते हैं दोस्तों। अमरबेल किसका उदाहरण है? आपको क्वेश्चन नंबर 18 बहुत बार पूछा गया है। ये समझ लीजिए कि ये CTET, UP TET, MP TET, इन सभी का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि ये एनवायरमेंट का जो सेक्शन है बहुत ज्यादा रिपीटेड होता है, बहुत ज्यादा रिपीटेड क्वेश्चन आते हैं। आपको ये बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, अमरबेल किसका उदाहरण है? सब कुछ बताऊंगा बिल्कुल, यहां पर आपको इतना क्लियर कर दूंगा कभी गलती नहीं होगी। क्वेश्चन नंबर 18 में यहां पर कहते हैं परपोषी। आपको मैं बिल्कुल बता दूं यहां पर कितने तरीके के यहां पर होते हैं। एक होते हैं यहां पर स्वपोषी, जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, स्वपोषी जिसे कहते हैं आत्मनिर्भर। मोदी जी आत्मनिर्भर बना रहे हैं ना भैया, तो ये स्वपोषी पहले से ही हैं। एक कौन है? पौधे, पेड़ पौधे यहां पर जो हैं वो पौधों से पौधे हैं स्वपोषी। परजीवी कौन होते हैं? परजीवी वह होते हैं जो दूसरे पर डिपेंड रहते हैं। यहां पर बहुत से ऐसे दोस्त होते हैं जो कुछ खुद नहीं खरीदेंगे, दूसरे से अपने सूट दे दो, अपने चश्मा दे दो, अपना शर्ट दे दो, पैंट दे दो। वो कौन है? परजीवी, वो दूसरे पे ही डिपेंडेंट है। बिल्कुल आसानी से आप अपने परजीवी दोस्तों को पहचानते होंगे। और यहां पर मृतजीवी कौन से होते हैं? जो मरे हुए को खाते हैं। मृतजीवी आप जानते होंगे जो मरे हुए को खाते हैं। और यहां पर अमरवेल के बारे में बात करूं तो यह किसी भी पेड़ पर लिपटा हुआ होता है प्रॉपरली। यहां पर आपने देखा होगा बबूल पर, बेर आदि पेड़ों पर लिपटा हुआ नजर में आता है अमरबेल। अमरबेल खेतों में भी मिल जाता है। तो बेसिकली यह क्या है? यह है बेसिकली परपोषी। यहां पर जड़ी बूटी के रूप में इसका प्रयोग होता है। तो यहां पर राइट आंसर क्या है हमारा? ऑप्शन नंबर बी यहां पर हमारा सही है। वेरी गुड, वेरी गुड, क्योंकि वो दूसरे पेड़ों पर उगता है। वेरी गुड भूपेंद्र जी, यहां पर राइट आंसर आपने बता दिया है, साथ में डिटेल भी बता दी है। Very good. Question number 19 हम लोग यहां पर ले लेते हैं। कीड़ों को पकड़कर अपना आहार बनाने वाले पादप का नाम क्या है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है। तो यहां पर आप मुझे नाम बताइए, आपको पता होगा, बहुत आसान सा क्वेश्चन है। कौन सा पौधा है जो भैया कीटों को पकड़ के खा लेता है? मांसाहारी पौधा है ये, शाकाहारी नहीं है। यहाँ पर सूर्य के प्रकाश की उसको जरूरत नहीं पड़ती है, वो कीड़ों को पकड़ के खा जाता है। कौन सा पौधा है? तो यहाँ पर बेसिकली होते क्या है उसका मैं आपको बता दूं कि उसका जो यहाँ पर एनवेलप टाइप का होता है उसमें कांटे टाइप के होते हैं, तो इस तरह से वो खुला रहता है, खुला रहता है। और जैसे ही अगर उसमें कोई कीड़ा एंटर कर गया, कीड़ा एंटर जैसे किया और वो बंद कर लेता है अपना मुंह, तो कीड़ा क्या हो जाता है, ट्रैप हो जाता है और कीड़ा की मृत्यु हो जाती है इसके अंदर। और फिर वो धीमे धीमे एब्जॉर्ब कर लेता है और कीड़े को पचा जाता है। क्वेश्चन नंबर 19 का राइट आंसर क्या है? घटपर्णी। घटकर्णी नामक पौधा है जो यहां पर कीड़े मकोड़ों को अपना आहार बनाता है। तो क्वेश्चन नंबर 19 का right answer option number B है। वेरी गुड, मुझे काफी लोग राइट आंसर दे रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 19 का right answer option number B है। क्वेश्चन नंबर 19 के बाद क्वेश्चन नंबर 20 ले लेते हैं। बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन है, आपके एग्जाम्स का मोस्ट फेवरेट क्वेश्चन है। आप मुझे बताइए क्वेश्चन नंबर 20 के बारे में, सभी की तरफ से आंसर आना चाहिए मेरे दोस्त। क्वेश्चन नंबर 20 यहां पर हमने ले लिया है। जो लोग मुझे सिर्फ ABCD लिख के कमेंट कर रहे हैं, कृपया करके क्वेश्चन नंबर जरूर लिखें ताकि मुझे पता चल जाए कि आप कौन से क्वेश्चन का राइट आंसर दे रहे हैं। तो शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है दोस्त? सबसे बड़ी ग्रंथि है यहां पर लिवर, जिसको कहते हैं यकृत। लिवर, आपको मैं बता दूं लिवर से कौन सा जूस निकलता है? लिवर से निकलता है बाइल जूस। बाइल जूस जिसे कहते हैं जठर रस, जठर रस निकलता है। और आपको बता दूं कि ये बाइल जूस बाइल ग्लैडर में यहां पर इकट्ठा हो जाता है और यहां पर ये बाइल जूस ही हमारे भोजन को पचने में मदद करता है। तो हमारे शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? यकृत। यहां पर ग्रंथियां दो प्रकार की होती हैं, बाह्यस्रावी ग्रंथि और अंतःस्रावी ग्रंथि। ये भी आपको मैं बता दूं, अंतःस्रावी ग्रंथि और बाह्यस्रावी ग्रंथि। बाह्यस्रावी कौन सी होती है? जो एक नली के माध्यम से, जैसे यहां पर लीवर का बनने वाला जूस यहां पर बेसिकली निकलता है और कहां जाता है? अमाशय में जाता है। किससे जाता है? नली के माध्यम से। तो ये है बाह्यस्रावी ग्रंथि। बहुत सी ऐसी ग्रंथियां हैं जो स्वतः अपने अंदर ही रस छोड़ती हैं, तो उसको क्या कहा जाता है? अंतःस्रावी ग्रंथि। और यहां पर हम बात कर रहे हैं शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि के बारे में। तो सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है दोस्त? यकृत होती है। तो यहां पर राइट आंसर क्या है हमारा? 20 का राइट आंसर है option number B. Very good. Question number 21 ले लेते हैं। यहां पर निम्नलिखित में से किससे ऊन प्राप्त नहीं होती है? किससे ऊन प्राप्त नहीं होती आपको मुझे बताना है। तो यहां पर आप लोग एक बार पढ़ लीजिए, याक, घने बालों वाला कुत्ता, ऊंट या बकरी। किससे ऊन प्राप्त नहीं होती? ऊन किसके लिए है? वूल, वुलन बूट आप, वुलन आप पहनते होंगे सर्दियों में, क्योंकि ये हमारी टेम्परेचर से हमारी सुरक्षा करता है, लो टेम्परेचर से। बेसिकली क्या होती है, ऊन एक इंसुलेटर होती है, ऊन होती है इंसुलेटर।
शरीर का टेम्परेचर गिरने नहीं देती है। तो यहां पर काफी लोग मुझे राइट आंसर दे रहे हैं, कुत्तों से भैया कभी ऊन नहीं मिलती है, कुत्ते तो कुत्ते होते हैं, इनसे कभी ऊन नहीं मिलेगी। तो राइट आंसर क्या है हमारा? क्वेश्चन नंबर 21 का right answer option number B है। कुत्ते किसी काम के नहीं है, कुत्तों से तो भैया बस जासूसी करवा लो। और यहां पर कुत्तों के लिए विशेष ब्लड बैंक कहां पर स्थापित किया गया है? जिसने कल करंट अफेयर की क्लास अटेंड की होगी उन्हें पता होगा। आप मुझे बताइए, कल की क्लास का क्वेश्चन है कुत्तों का ब्लड बैंक, कुत्तों का ब्लड बैंक कौन से सिटी में स्थापित किया गया है? देखते हैं कल का क्वेश्चन कितने लोगों के यहां पर याद है। कुत्तों के लिए ब्लड बैंक कौन से शहर में स्थापित किया गया है? पंजाब का शहर है। आप मुझे very good Upasana, Purvi Singh, very good. आप लोगों का नाम मैं अनाउंस करूंगा जो मुझे बताते जाएंगे। वेरी गुड देवेंद्र जी, यहां पर Pranav Mani Tripathi, Shahveen, very good. नाम है लुधियाना। लुधियाना में कुत्तों के लिए विशेष ब्लड बैंक यहां पर लॉन्च किया गया है। और ऐसे वैसे आवारा कुत्तों के लिए नहीं, यहां पर जासूसी कुत्तों के लिए, डिफेंस के कुत्तों के लिए है कुत्तों का ब्लड बैंक। तो क्वेश्चन नंबर 21 का राइट आंसर क्या है यहां पर? घने बाल वाले कुत्ता कभी ऊन नहीं प्राप्त कर होती है उससे हमें। क्वेश्चन नंबर 22 ले लेते हैं, मोस्टली आज क्वेश्चन है, दिवस भैया ऐसे याद रहेंगे जब बार बार हम लोग डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन नंबर 22 ले लेते हैं, यहां पर क्वेश्चन नंबर 22 ले लेते हैं। तो आपको मैं बता दूं कि यहां पर पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है, बार बार रिपीट करेंगे इन सभी क्वेश्चंस को तो यहां पर बहुत ज्यादा याद रहने की संभावना है। क्वेश्चन नंबर 22 यहां पर कब मनाया जाता है? तो राइट आंसर यहां पर 22 अप्रैल। क्वेश्चन नंबर 22 का राइट आंसर यहां पर 22 अप्रैल है। विश्व पृथ्वी दिवस मनाया जाता है यहां पर हमेशा 22 अप्रैल को प्रति वर्ष यहां पर मनाया जाता है। और इसकी घोषणा किसकी तरफ से हुई थी? यूएन महासभा की तरफ से। यूएन महासभा की तरफ से प्रतिवर्ष 22 अप्रैल को यह मनाया जाता है पृथ्वी के संरक्षण के लिए। क्वेश्चन नंबर 22 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। आज काफी लोगों को लग रहा है कि मैं जल्दी जल्दी क्वेश्चन करा रहा हूं, तो भैया 50 क्वेश्चन 30 मिनट में करने हैं, तो यहां पर जल्दी से हम लोग सारे के सारे क्वेश्चन करते जाएंगे। बिल्कुल सही राइट आंसर है यहां पर, जल्दी से राइट आंसर क्वेश्चन नंबर 22 के बाद क्वेश्चन नंबर 23 ले लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 के बाद क्वेश्चन नंबर 23 ले लेते हैं। जल्दी से आप मुझे बताइए, भारत में शीत ऋतु में सबसे अधिक वर्षा किस राज्य में होती है? चलिए मैप पर आपको बता देता हूं। यहां पर दक्षिण भारत का राज्य है बेसिकली, और हम बात कर रहे हैं कौन से राज्य के बारे में, तो आप लोकेशन समझिए, हम बात कर रहे हैं यहां पर वो राज्य है। आपको मैंने यहां पर अगर भारत का ये प्रायद्वीपीय भारत है, यहां पर पश्चिमी घाट है, पश्चिमी घाट पर क्या है, यहां पर अरब सागर, यहां पर है अरब सागर, और यहां पर है पूर्वी घाट पर, यहां पर है बंगाल की खाड़ी। तो कौन सा स्टेट है आप पहचानिए, यहां पर हम किस बात की बारे में बात कर रहे हैं। वेरी गुड, हम बात कर रहे हैं यहां पर पूर्वी घाट पर स्थित तमिलनाडु के बारे में। तमिलनाडु में यहां से लौटता हुआ मानसून, यहां पर वर्षा ऋतु में सबसे ज्यादा हमें वर्षा प्राप्त होती है तमिलनाडु में। तो क्वेश्चन नंबर 23 का राइट आंसर यहां पर ऑप्शन नंबर सी है। और यहां पर तमिलनाडु के बारे में बता दूं, यहां के मुख्यमंत्री कौन है? यहां के मुख्यमंत्री हैं के पलानीस्वामी।
के पलानीस्वामी यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। और यहाँ के राज्यपाल कौन है? तो इनके राज्यपाल हैं बनवारी लाल पुरोहित। बनवारी लाल पुरोहित यहाँ के राज्यपाल हैं। और हाल में ही यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट फैक्ट बता देता हूं आपको कि यहाँ पर शीत ऋतु में सबसे अधिक वर्षा होती है तमिलनाडु में। यहाँ पर दिसंबर और जनवरी में बहुत ज्यादा वर्षा होती है। क्वेश्चन नंबर 23 के बाद क्वेश्चन नंबर 24 ले लेते हैं। भारत में सबसे कम तापमान कहां पर रहता है? सबसे कम तापमान कहां पर रहता है हमारे देश भारत में? तो आपको मैं बता दूं कि यहां पर अक्साई चीन, जिसे सियाचिन कहते हैं, आपको मैं बता दूं यहां पर सबसे पहले आप भारत का मैप देख लीजिए। सिर्फ मैं यहां पर टॉप एरिया ही यहां पर ड्रॉ कर रहा हूं। तो यहां पर हमारी जो मुकुटनुमा आकृति है, ये है हमारा प्यारा देश भारत। तो ये प्यारा देश भारत है, ये है हमारा J&K। और यहां पर इतना एरिया जितना मैं यहां पर हैचिंग कर रहा हूं, ये पाकिस्तान ने कवर कर लिया है, जिसको कहते हैं पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर। और ये एरिया कर लिया है चाइना ने कवर, इसको एरिया को चाइना ने कवर कर लिया है, जिसे कहते हैं अक्साई चीन, अक्साई चीन या सियाचिन। तो यहां पर भारत के पास सियाचिन का बस थोड़ा सा ही एरिया है, थोड़ा सा ही एरिया भारत के पास है, और सियाचिन ग्लेशियर पर सबसे कम तापमान यहां पर रहता है। तो यहां पर मैप के माध्यम से आप समझ गए होंगे, हम बात कर रहे हैं भारत के सबसे कम टेम्परेचर वाले एरिया के बारे में। तो यहां पर राइट आंसर है अक्साई चीन या सियाचिन। तो राइट आंसर क्या है हमारा यहां पर? ऑप्शन नंबर 24 का ऑप्शन नंबर बी यहां पर हमारा सही है। क्वेश्चन नंबर 24 के बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर 25 ले लेते हैं। नाइट्रोजन समृद्ध करेगा मिट्टी में कौन सी फसल अगर हम लगाएंगे तो उससे यहां पर क्या हो जाएगा, कौन सी फसल लगाने पर नाइट्रोजन सामग्री को समृद्ध करेगा? जल्दी से आप मुझे बताइए क्वेश्चन नंबर 25 का राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 25 आपको मैं बता चुका हूं। यहां पर मटर को अगर हम लगाते हैं, मटर क्या होता है, एक होती है nitrogen cycle. Nitrogen cycle basically उन फसलों से मिट्टी में नाइट्रोजन की मात्रा बढ़ती है नाइट्रोजन साइकिल के कारण, और इसी से हमारी भूमि की उर्वरा शक्ति कभी जाती नहीं है। आपको एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट बता देता हूं, अरहर के पौधे में भी, अरहर की दाल आप लोग सब लोग खाते होंगे, तो अरहर के पौधे में राइजोबियम नामक बैक्टीरिया होता है। राइजोबियम यहां पर जो होता है बैक्टीरिया, और उसी के कारण से यहां पर नाइट्रोजन फिक्सेशन होता है। तो यहां पर राइट आंसर क्या है हमारा क्वेश्चन नंबर 25 का राइट आंसर है option number C. Very good. दलहन सबसे ज्यादा नाइट्रोजन पैदा करती है। वेरी गुड पूर्वी सिंह। ऐसे मुझे आप लोग अगर डिटेल्स जानते हैं तो जरूर बताया करें। वेरी गुड पूर्वी सिंह, आपकी तरफ से मुझे एक्स्ट्रा डिटेल्स पता चली। क्वेश्चन नंबर 26 ले लेते हैं दोस्त। यहां पर निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान भारत में है? भारत के उत्तर प्रदेश में है। हमारे प्यारा देश उत्तर प्रदेश, सपनों का प्रदेश उत्तर प्रदेश। यहाँ पर योगी जी शासन कर रहे हैं वर्तमान में। और यहाँ पर जो मुगल म्यूजियम है, योगी जी नाम जल्दी बदलते हैं, मुगल म्यूजियम है जो, उसका नाम यहाँ पर किसके नाम पर रखा जा रहा है? मुगल म्यूजियम का नाम रखा जा रहा है यहाँ पर शिवाजी के नाम पर, शिवाजी के नाम पर यहां पर नाम रख रहे हैं। एक इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको बता दूं। और यहां पर हम बात कर रहे हैं कौन सा राष्ट्रीय उद्यान, कौन सा नेशनल पार्क यहां पर उत्तर प्रदेश में लोकेटेड है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी गुड। यहां पर राइट आंसर मुझे काफी लोगों की तरफ से मिलना शुरू हो गया। लखीमपुर खीरी में है, वेरी गुड शिखाश्री। अगर आप एक्स्ट्रा डिटेल बताते हैं स्वागत है उसका। क्वेश्चन नंबर 26 का राइट आंसर यहां पर ऑप्शन नंबर बी है, Dudhwa national park. Dudhwa national park यहां पर राइट आंसर है, वेरी गुड। यहां पर राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर 26 का option number B, Dudhwa national park. Uttar Pradesh के कौन से जिले पर है? लखीमपुर खीरी में, वेरी गुड। यहां पर वेरी गुड, काफी लोग मुझे राइट आंसर बता रहे हैं, very good very good. Question number 27 ले लेते हैं। निम्न में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान हाथी रिजर्व, बाघ रिजर्व और बायो रिजर्व तीनों हैं? कौन कौन सा राष्ट्रीय उद्यान? राष्ट्रीय उद्यान यहां पर है, साथ ही साथ है हाथी रिजर्व, हाथी रिजर्व भी है, और साथ ही साथ यहां पर है बाघ रिजर्व और यहां पर बायोस्फीयर रिजर्व, ये तीनों हैं। यहां पर आप मुझे बताइए किसके बारे में हम बात कर रहे हैं, यहां पर किसके बारे में बात कर रहे हैं, आप जल्दी से मुझे बताइए किसके बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है जो हाथी रिजर्व, यहां पर राष्ट्रीय उद्यान हाथी रिजर्व, कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है? हाथी रिजर्व, बाघ रिजर्व और बायो रिजर्व, तीनों के तीनों हैं ये रिजर्व। आप बताइए क्वेश्चन नंबर 27 का राइट आंसर यहां पर ऑप्शन नंबर ए है, मानस टाइगर रिजर्व, यहां पर हाथी रिजर्व और बाघ रिजर्व भी है। वेरी गुड, यहां पर काफी लोगों की तरफ से मुझे राइट आंसर मिल रहा है, वेरी गुड। क्वेश्चन नंबर 27 का राइट आंसर यहां पर ऑप्शन नंबर ए है। और बेसिकली यहां पर आपको मैं बता दूं, मानस वन्यजीव अभ्यारण्य असम में है और असम राज्य में यहां पर आपको बता दूं ये पहाड़ियों के नीचे स्थित है और एक यहां पर बायोडाइवर्सिटी बहुत ज्यादा है, बहुत प्रकार के जीव यहां पर पाए जाते हैं। मानस पहला रिजर्व था जहां 1973 में टाइगर के तहत इसे टाइगर रिजर्व नेटवर्क में शामिल किया गया। तो यहां पर राइट आंसर क्या है हमारा? क्वेश्चन नंबर 27 का ऑप्शन नंबर ए है। क्वेश्चन नंबर 28 ले लेते हैं दोस्त। क्वेश्चन नंबर 28 है, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में हस्ताक्षर को मनाने के लिए निम्न में से कौन सा यहां पर दिवस मनाया जाता है जहां पर मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में हस्ताक्षर के लिए ये दिवस मनाया जाता है? तो आपको मैं बता दूं ओजोन संरक्षण से संबंधित है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। तो यहां पर इस प्रोटोकॉल में जिन देशों ने साइन किए हैं उसके लिए यहां पर मनाया जाता है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। तो ये आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपके लिए मैं आपको बता दूं कि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल यहां पर O3 ozone की केमिकल फॉर्मूला क्या है? ऑक्सीजन के 3 परमाणुओं से मिलकर बनता है ओजोन। और ओजोन की एक लेयर है हमारी, अगर हम बात करें हमारा अर्थ है पृथ्वी है, तो पृथ्वी पर एक ओजोन की लेयर है जो सूर्य से आने वाली अल्ट्रावायलेट रेज से हमारी सुरक्षा करता है। यहां पर आपको मैं बता दूं कि यहां पर ओजोन दिवस के दिन एक टैगलाइन भी जारी हुई थी, ozone is important than oxygen, ozone is important than oxygen, क्योंकि अगर ओजोन हमारी पृथ्वी के ऊपर लेयर नहीं बनाएगी तो इसका मना पाना संभव नहीं है। वेरी गुड शिखाश्री, 16 सितंबर को ओजोन डे मनाया जाता है। Very good very good very good. यहां पर आप मुझे एक्स्ट्रा डिटेल्स बता रही हैं।
Very good. Question number 28 का right answer option number B है। क्वेश्चन नंबर 29 ले लेते हैं। पृथ्वी सम्मेलन का दूसरा नाम क्या है? पृथ्वी सम्मेलन को और किस नाम से जाना जाता है? तो आपको मैं बता दूं, यहां पर रियो डे जेनेरो ब्राजील का क्वेश्चन है। पृथ्वी सम्मेलन का दूसरा नाम है रियो सम्मेलन। यहां पर राइट आंसर क्या है हमारा? यहां पर पृथ्वी सम्मेलन को रियो के नाम से जाना जाता है। रियो कैसे याद रहेगा दोस्त? रियो डे जेनेरो में हुआ था यहां पर हाल में ही ओलंपिक हुआ था, आपको याद होगा, ओलंपिक मैच हुए थे। फीफा वर्ल्ड कप भी यहां पर ब्राजील में हुआ था। तो आपको याद होगा यहां पर हम किसके बारे में बात कर रहे हैं? पृथ्वी सम्मेलन का दूसरा नाम क्या है? रियो सम्मेलन। और पृथ्वी सम्मेलन का किस लिए होता है? रियो सम्मेलन किस लिए होता है? हमारी पृथ्वी की यहां पर सुरक्षा से संबंधित यहां पे सम्मेलन होता है। यहां पर 100 से भी अधिक देश हर साल मिलते हैं और यहां पर इस बार ये कोरोना की वजह से टालना पड़ा है। पृथ्वी सम्मेलन यहां पर इस बार टालना पड़ा है। और ये कहां पर है? वेरी गुड, रियो कहां की यहां पर शहर है? ब्राजील का। वेरी गुड, यहां पर ब्राजील का शहर है ये। वेरी गुड, आपने मुझे बिल्कुल सही बताया है, ब्राजील का शहर है। सिखाश्री आपकी तरफ से मुझे मिल गया राइट आंसर, ब्राजील। यहां पर ये रियो शहर ब्राजील का है। क्वेश्चन नंबर 20 के बाद 9 के बाद क्वेश्चन नंबर 33 ले लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 30 ले लेते हैं। विश्व संरक्षण निगरानी केंद्र का मुख्यालय कहां पर है? वर्ल्ड का कंजर्वेशन का ऑब्जर्वेशन के लिए यहां पर हेडक्वार्टर कहां पर है? तो आपको मैं बताऊं, ये है बेसिकली कैम्ब्रिज में। कैम्ब्रिज अपनी यूनिवर्सिटी के लिए जाना जाता है। यहां पर कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी वर्ल्ड की टॉप यूनिवर्सिटी में से एक है। और यहां पर हम बात कर रहे हैं विश्व संरक्षण निगरानी केंद्र, और ये मुख्यालय बेसिकली कहां है? कैम्ब्रिज में। कैम्ब्रिज कहां पर है? ब्रिटेन में। ब्रिटेन में है ये। और हम बात कर रहे हैं यहां पर हाल में ही यहां पर प्रिंस चार्ल्स, यहां के जो राजकुमार हैं प्रिंस चार्ल्स, ये क्या हो गए थे? Corona positive. तो यहां पर प्रिंस चार्ल्स कोरोना पॉजिटिव हो गए थे, ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है। यहां के बारे में हमने यहां पर देखा कि यहां पर हाल में ही इयान बेल जो फेमस क्रिकेटर रहे हैं, उनने संन्यास की घोषणा कर दी थी। तो काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट है। और यहां पर विश्व संरक्षण निगरानी केंद्र है लोकेटेड कैम्ब्रिज में। तो क्वेश्चन नंबर 30 का राइट आंसर यहां पर ऑप्शन नंबर ए है। वेरी गुड, यहां पर काफी लोगों की तरफ से मुझे राइट आंसर मिल चुका है। क्वेश्चन नंबर 30 के बाद क्वेश्चन नंबर 31 ले लेते हैं। एशियाई शेर, यहां पर जो हमारे एशियन लायन है भारत के किस राज्य में पाए जाते हैं? तो आपको मैं सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट बता दूं कि हमारा जो प्रायद्वीपीय भारत है, प्रायद्वीपीय भारत बेसिकली किसका हिस्सा है? प्रायद्वीपीय भारत है हमारा अफ्रीकन कंटिनेंट का पार्ट। तो हम बात कर रहे हैं किसके बारे में? अफ्रीकन कंटिनेंट का पार्ट है। और हम बात कर रहे हैं ये हमारा प्यारा देश भारत। भारत का प्रायद्वीप किसे कहते हैं? जो तीन तरफ से समुद्र से घिरा हुआ है। ये है अरब सागर, यहां पर है हिंद महासागर और यहां पर है बंगाल की खाड़ी।
और ये हिस्सा घिरा हुआ है तीन तरफ से। यहाँ पर प्रायद्वीपीय भारत के बारे में हम बात कर रहे हैं, प्रायद्वीपीय भारत, और प्रायद्वीपीय भारत बेसिकली है यहाँ पर अफ्रीकन कंटिनेंट का पार्ट। तो यहाँ पर गिरी के जंगल, यहाँ पर मैं आपको बता दूं गिरी के जंगलों में यहाँ पर एशियन लायन पाए जाते हैं। और गिरी के जंगल कहाँ पर हैं? गुजरात में। वेरी गुड, यहाँ पर गिरी राष्ट्रीय उद्यान में पाए जाते हैं। Very good Neha Kushwaha and Shikhashree, Gir national park में एशियन लायन पाए जाते हैं। वेरी गुड, आपकी तरफ से मुझे एक्स्ट्रा डिटेल्स पता चल रही है। वेरी गुड, क्वेश्चन नंबर 31 का right answer option number A है। क्वेश्चन नंबर 31 के बाद क्वेश्चन नंबर 32 ले लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 32, यहां पर बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट किस आधार पर विश्लेषित किया जाता है? तो सबसे पहले मैं बता दूं बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट, हॉटस्पॉट किसे कहते हैं? यहां पर आपको मैं वो मोबाइल वाला हॉटस्पॉट नहीं है, उससे कंफ्यूज मत होइएगा कि आपको किसी से इंटरनेट कनेक्ट करना होता तो कहते भैया इंटरनेट का हॉटस्पॉट खोल लो, वो वाली चीज नहीं है यहाँ पर। यहाँ पर जो लोकलाइट फूल पौधे आदि जो खतरे में हैं उनके आधार पर ये हॉटस्पॉट बनाया जाता है और ये यूनेस्को की तरफ से इसको बनाया जाता है। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या है हमारा? क्वेश्चन नंबर 32 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। जो हमारे लोकलाइट फूल पौधे आदि जो खतरे में हैं उनके आधार पर बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट बनाया जाता है। तो क्वेश्चन नंबर 32 का राइट आंसर क्या है दोस्त? यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 32 का right answer option number A है। वेरी गुड, काफी लोग मुझे राइट आंसर दे रहे हैं। बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट आधारित होता है स्थानीय फूल पौधे आदि खतरे की प्रजातियों से। क्वेश्चन नंबर 32 के बाद क्वेश्चन नंबर 33 ले लेते हैं दोस्त। क्वेश्चन नंबर 32 कंप्लीट हो चुका है, क्वेश्चन नंबर 33 ले लेते हैं। जल्दी से आप लोग एक बार क्वेश्चन नंबर 32 को 33 रीड कर लीजिए। कितनी डेसिबल से अधिक ध्वनि होने पर इसे ध्वनि प्रदूषण में शामिल किया जाना चाहिए? यहाँ पर कितने डिग्री, यहाँ पर डेसिबल क्या होता है? डेसिबल होता है ध्वनि की तीव्रता का मात्रक, ध्वनि की तीव्रता। यहाँ पर कितनी तीव्रता ध्वनि की हो जाए कि उसे प्रदूषण में शामिल किया जाएगा। वेरी गुड, यहाँ पर राइट आंसर मुझे मिलना शुरू हो गया है। यहाँ पर 45 डेसिबल से अधिक, यदि 45 डेसिबल से अधिक यहाँ पर यदि प्रदूषण होगा, यहाँ पर ध्वनि की तीव्रता बढ़ जाएगी तो ध्वनि प्रदूषण होना स्टार्ट हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर 33 का राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए है। कितने डेसिबल? 45 डेसिबल। और यहाँ पर राइट आंसर क्या है हमारा क्वेश्चन नंबर 33 का? जिस प्रकार से जल प्रदूषण होता है, वायु प्रदूषण होता है, भूमि प्रदूषण होता है, सेम इसी प्रकार से ध्वनि की तीव्रता बढ़ने पर हमारे मस्तिष्क के लिए और हमारी श्रवण क्षमता के लिए बहुत ही ज्यादा हानिकारक है। तो यहाँ पर 45 डेसिबल से अधिक प्रदूषण में शामिल किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 33 के बाद दोस्त क्वेश्चन नंबर 34 ले लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 34, भारत ने वायु की गुणवत्ता जांचने के लिए कौन सा मोबाइल एप्लीकेशन शुरू किया है? और सबसे ज्यादा प्रॉब्लम क्या है यहाँ पर? दिल्ली में। दिल्ली में यहाँ पर सबसे ज्यादा प्रॉब्लम है दिल्ली में। यहाँ पर दिल्ली में एक मुहिम चलाई गई थी, 10 मिनट यहाँ पर 10 हफ्ते 10 हफ्ते 10 बजे, इसे 10-10-10 मुहिम कहा गया था डेंगू के लिए। इसको अंग्रेजी में कहते हैं 10-10-10। और यहाँ पर डेंगू की तरफ के लिए ये मुहिम चलाई गई थी और लगभग 2 करोड़ लोगों को अरविंद केजरीवाल की सरकार ने डेंगू से मुक्त किया है। और यार यहाँ पर दिल्ली के बारे में बात करें तो वर्तमान उपराज्यपाल कौन है? अनिल बैजल। और यहाँ पर बात कर रहे हैं वायु की गुणवत्ता मापने के लिए कौन सा मोबाइल ऐप है, तो यहाँ पर राइट आंसर क्या है? सफर एयर। क्वेश्चन नंबर 34 का राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी है। वेल डन, काफी लोग मुझे राइट आंसर दे रहे हैं। सफर एयर यहाँ पर राइट आंसर है, मोबाइल एप्लीकेशन वायु की क्वालिटी के लिए। क्वेश्चन नंबर 34 के बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर 35 ले लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 35 ले लेते हैं यहाँ पर। और याद रखिएगा 8 बजे की लाइव क्लास में जरूर आइएगा, 8 PM पर लाइव हम डिस्कस करेंगे मैथ को। मैथ का 40 चैप्टर हैं दोस्त आपके, 40 चैप्टर्स हैं और यहाँ पर 40 चैप्टर्स को 40 डे में कंप्लीट करना है। यहाँ पर हर दिन एक चैप्टर में कंप्लीट कराऊंगा, 40 क्लासों में 40 चैप्टर कंप्लीट हो जाएंगे। और यहाँ पर आपको मैं प्रतिदिन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस के लिए देता हूं और 8 बजे हम लोग लाइव उसे सॉल्व करते हैं। अगर आपको कोई डाउट भी रह जाता तो आप मुझसे पूछ भी सकते हैं। और यहाँ पर हम क्वेश्चन नंबर 35 का राइट आंसर है ऑलिव रिडले। भारतीय उपमहाद्वीप में जल में पाए जाने वाले समुद्री कछुए की 5 प्रजाति में सबसे अधिक आबादी वाला, यहाँ पर सबसे ज्यादा आबादी में पाया जाता है एक कछुआ। और ये आपको इंपॉर्टेंट फैक्ट बता दूं कि कछुआ रिजर्व कहां पर है, तो ये बनाया गया है गोवा में। गोवा का यहाँ पर इंपॉर्टेंट फैक्ट है, यहाँ पर ऑलिव रिडले यहाँ पर एक कछुए की प्रजाति है जिसको सबसे अधिक आबादी वाला कछुआ माना जाता है। तो दोस्तों जरूर मिलिएगा 8 बजे लाइव। और आपको यहाँ पर मैंने PDF आपको सुबह दे दी थी और 10 क्वेश्चन हैं उस PDF में, जरूर एक बार प्रयास कर लीजिए आपसे कितने क्वेश्चन आ रहे हैं। और 8 बजे लाइव हम लोग मैथमेटिक्स कंप्लीट कर लेंगे, बहुत अच्छा चांस है पूरी की पूरी मैथ हम लोग एक साथ कंप्लीट कर लेंगे। तो ऊर्जा के नवीनीकरण स्रोत कौन से हैं? क्वेश्चन नंबर 36 ले लिया है, वह नवीनीकरण स्रोत कौन सा है? तो यहां पर कोयला या जीवाश्म नहीं है, बायोमास नहीं है, लेकिन यूरेनियम क्या है? नवीनीकरण योग्य स्रोत है, क्योंकि अभी इसे नॉन कन्वेंशनल सोर्स के रूप में माना जाता है। क्वेश्चन नंबर 36 का राइट आंसर यहां पर ऑप्शन नंबर ए है। वेरी गुड, काफी लोग मुझे राइट आंसर दे रहे हैं। ऊर्जा के नवीनीकरण योग्य स्रोत हैं केवल यूरेनियम, ऑप्शन नंबर ए यहां पर हमारा सही है। क्वेश्चन नंबर 36 यहां पर कंप्लीट कर चुके हैं, ऑप्शन नंबर ए हमारा यहां पर कंप्लीट हो चुका है। यहां पर क्वेश्चन नंबर 37 ले लेते हैं। पन बिजली कौन सी श्रेणी में आता है? आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि यहां पर नवीनीकरण योग्य ऊर्जा से हर बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पन बिजली कौन सी श्रेणी में आता है? क्वेश्चन नंबर 37 यहां पर हम डिस्कस कर रहे हैं, पन बिजली कौन सी श्रेणी में आता है? जल्दी से आप लोग मुझे बता दीजिए। बेसिकली इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ऊर्जा के अच्छे स्रोतों से। अच्छे स्रोतों से मतलब है कि यहां पर अगर हम बात करें तो जो पहाड़ों से नदियां निकलती हैं उन पर यहां पर हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्लांट लगाया जाता है। और यहां पर जल की स्थितिज ऊर्जा, जल की स्थितिज ऊर्जा को बिजली में कन्वर्ट किया जाता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट किया जाता है। और जब ये नदियां नीचे समुद्र में आ जाती हैं फिर से वर्षा होकर पानी ऊपर पहुंचता है और ये साइकिल चलती रहती है। इसको कहते हैं ऐसी ऊर्जा जो कभी अच्छे नहीं होगी, या यहाँ पर जैसे कोयला हो गया, जीवाश्म ईंधन हो गए, पेट्रोलियम्स हो गए, तो ये कभी ना कभी तो एक दिन खत्म हो जाएंगे। लेकिन यहाँ पर जल ऊर्जा है वो अच्छे ऊर्जा के रूप में जानी जाती है। क्वेश्चन नंबर 37 के बाद क्वेश्चन नंबर 38 ले लेते हैं। निम्न कौन से राज्य में सबसे ज्यादा वन का क्षेत्र है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहां पर आपको मैं बता दूं कि यहां पर अन्न उत्सव योजना भी हाल में ही हुई थी, हमने ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन किया था। और यहां पर हम बात कर रहे हैं किसके बारे में, ये बीचों बीच एक प्रदेश है जिसको कहते हैं यहां पर मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश, यहां पर मध्य प्रदेश कहते हैं इसको। और यहाँ के जो वर्तमान मुख्यमंत्री हैं शिवराज चौहान, शिवराज चौहान जिनको यहाँ पर जनजाति क्या कहते हैं, जनजाति समूह बोलते हैं मामा जी। आपको इंपॉर्टेंट फैक्ट बता दूं, ये अन्न उत्सव भी यहाँ पर शुरू किया गया था। यहाँ पर लगभग 20 लाख लोगों को, ऐसे लोग जिनके पास राशन कार्ड नहीं है, उनको यहाँ पर सुविधा प्रदान कराई थी। तो यहाँ पर राइट आंसर सबसे ज्यादा वनों वाला क्षेत्र कौन सा है? Option number A Madhya Pradesh. Very good. Question number 38 का राइट आंसर है option number A. Question number 39 ले लेते हैं। यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राज्य प्रतिशत के मामले में सबसे बड़ा वन क्षेत्र रखता है? यहाँ पर हम बात कर रहे हैं परसेंटेज के बारे में, यहाँ पर परसेंटेज के बारे में बात कर रहे हैं। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा आपके एग्जाम्स के लिए। तो यहाँ पर कौन सा राज्य है जिसमें सबसे ज्यादा प्रतिशत वन क्षेत्र है? जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। वेरी गुड पूर्वी सिंह, पूर्वी सिंह की तरफ से मुझे सबसे पहले राइट आंसर मिल गया है। और भी लोग मुझे बताइए राइट आंसर कमेंट सेक्शन में, कौन से स्टेट के बारे में हम बात कर रहे हैं जहां पर सबसे ज्यादा परसेंटेज है। तो यहां पर हम बात कर रहे हैं। इसके बाद ये हमारा सेकेंड लास्ट क्वेश्चन है दोस्त, ये है हमारा सेकेंड लास्ट क्वेश्चन। इसके बाद एक क्वेश्चन और है। आज की क्विज में है टोटल 40 क्वेश्चन, 40 क्वेश्चन है। यहाँ पर राइट आंसर क्या है हमारा दोस्त? मिजोरम, मिजोरम यहाँ पर राइट आंसर है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही है। आज की इस क्विज में 40 क्वेश्चन है, तो लास्ट क्वेश्चन आज का ले लेते हैं। इसको आपको करना है यहाँ पर मैचिंग, तो आप जल्दी से मैचिंग करके बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। बेम्बानाड, भरतकनिका, रत्नागिरी और कनाडापुर कौन से कौन से स्टेट से बिलोंग करते हैं? आप मुझे मैचिंग करके एक बार इसका राइट आंसर ABCD में बताइए। और ये आज का लास्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है। इसके बाद हम लोग 8 बजे मिलेंगे, 8 बजे लाइव मिलेंगे मैथमेटिक्स की क्लास के साथ। आप मैथ बिल्कुल भी मत छोड़िए, क्योंकि आपकी 40 दिन में पूरी मैथ कराने का यहां पर मैंने प्रण किया है और 40 दिन में आपकी पूरी math with concept and free of cost notes सब कुछ मिलेगा। बस आपको मेरा सहयोग करना है। तो आप लोग मुझे बताइए जल्दी से कि यहाँ पर राइट आंसर क्या है। तो यहाँ पर काफी लोग मुझे राइट आंसर देना शुरू कर चुके हैं। बेम्बानाड कहाँ है? केरल में। भरत कनिका उड़ीसा में, रत्नागिरी महाराष्ट्र और कनाडापुर कर्नाटका में। तो 40 का राइट आंसर क्या है दोस्त? 1 2 3 4। काफी लोग मुझे राइट आंसर दे रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 40 का right answer option number A है। तो आज मैथमेटिक्स के बारे में आपको बता रहा था। आज का हमारा टॉपिक है रेशियो। हमने यहां पर वो सभी क्वेश्चन जो आपकी परीक्षा में आ चुके हैं उन्हीं क्वेश्चन को कंसेप्ट, उसी प्रकार के क्वेश्चन मुझे बार बार मिले हैं। तो आप इन क्वेश्चंस को टॉप 10 क्वेश्चन आपको PDF मैंने सुबह दे दी थी, तो एक बार आप उसे जरूर देख लीजिएगा। और यहाँ पर आज का सेशन हम एंड करने जा रहे हैं, तो यहाँ पर अपना सेशन छोड़ने से पहले प्लीज एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। आप लोगों से मैं यहाँ पर रिक्वेस्ट करता हूं कि आपको एक वीडियो अगर पसंद आया हो तो कृपया एक लाइक करें, क्योंकि लोग यहाँ पर वीडियो देखकर एक लाइक भी नहीं करते हैं। तो यहाँ पर आप सभी लोगों से गुजारिश है कि एक लाइक जरूर कीजिएगा। वर्ग 3 और CTET के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, बिल्कुल सही बात है पूर्वी सिंह, आपका बिल्कुल सही ऑब्जर्वेशन है। वर्ग 3 की परीक्षा के लिए, CTET परीक्षा के लिए वेरी गुड, आप बिल्कुल सही बात बता रहे हैं। और वही क्वेश्चंस मैं आपके लिए लेकर आता हूं जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हों। तो प्लीज वन लाइक जरूर कीजिएगा अपने इस सेशन को छोड़ने से पहले। Thank you for watching, have a awesome day. और जरूर मिलिएगा 8 बजे लाइव, 8 बजे लाइव मिलेंगे हम लोग मैथमेटिक्स की क्लास के साथ। तो एक बार उसे सॉल्व कर लीजिए सभी लोग, और यहाँ के इस सेशन को मैं एंड कर रहा हूं दोस्त। तो thank you for watching, have a awesome day.